श्री शिवाय नमस्तुभ्यम, हर हर महादेव। आप सभी का मेरे चैनल पर बहुत बहुत स्वागत है। आने वाली सावन माह की आप सभी को हार्दिक शुभकामनाएँ। आज की वीडियो में मैं आपको सावन के महीने में सोमवार व्रत पूजा की पूजा सामग्री के बारे में बताऊंगी। हिंदू धर्म में देवों के देव महादेव को प्रसन्न करने के लिए सावन का महीना सबसे उत्तम माना गया है। इस पूरे माह में शिव जी की विधि विधान से पूजा की जाती है। वैसे तो धार्मिक दृष्टि से ये पूरा महीना विशेष फलदायी होता है, लेकिन सावन में पड़ने वाले प्रत्येक सोमवार का अलग ही महत्व है। इस माह में के सोमवार के दिन भगवान शिव की आराधना की जाती है। सुबह से ही शिव भक्त मंदिरों में जाकर शिवलिंग पर दूध, जल, बेलपत्र चढ़ाते हैं। पौराणिक मान्यताओं के अनुसार जो भक्त सच्चे मन से सावन सोमवार का व्रत करता है और भगवान भोलेनाथ की विधिवत पूजा अर्चा अर्चना करता है, उस पर शिव शंभू के साथ माता पार्वती भी प्रसन्न होती हैं। इसके अलावा अविवाहित लड़कियां यदि सावन माह में सोमवार का व्रत करती हैं तो उन्हें योग्य जीवन साथी की प्राप्ति होती है। तो ऐसे में आइए जानते हैं कि Sawan Somvar व्रत की पूजा में हमें किन-किन सामग्रियों की आवश्यकता होती है। पूजा सामग्री रखने के लिए सबसे पहले हमें एक थाली लेनी है और थाली में अभिषेक करने के लिए सबसे पहले एक कलश जल को लेना है। इसके बाद हमें पंचामृत लेना है। पंचामृत दूध, दही, घी, शक्कर और शहद को मिलाकर बनाया जाता है। महादेव को अर्पित करने के लिए साबुत चावल लेना है। इसके बाद हमें लेना है अष्टगंध चंदन। भोलेनाथ को भस्म अति प्रिय है तो अपनी पूजा थाली में हम भस्म को रखेंगे, साथ में भांग को भी रखेंगे। यहाँ पर मैंने सूखा भांग अपनी पूजा थाली में रखा है। यदि आपको पत्ती वाला भांग या सूखा भांग कोई भी मिल जाता है तो आप उसको रख सकते हैं। इसके बाद हम अपनी पूजा थाली में काला तिल रखेंगे। इसके बाद हम अबीर तथा गुलाल रखेंगे। यहाँ पर मैंने दो कलर का अबीर लिया है। मुख शुद्धि के लिए इसके बाद हम लौंग इलायची रखेंगे। इसके बाद आरती करने के लिए हम कपूर रखेंगे और एक अखंड ज्योति पूजा में प्रज्वलित करने के लिए रखेंगे। साथ में धूप तथा इन सबको प्रज्वलित करने के लिए माचिस को भी रखेंगे। इन सब सामग्रियों के बाद हमें लेना है सिंदूर। सिंदूर यहाँ पर मैं गणेश जी को और माता पार्वती को, साथ में माता अशोक सुंदरी को अर्पित करने के लिए लिया है। इसके बाद हम लेंगे एक छोटी सी सी इत्र। इसके बाद हमें लेना है एक माला। भगवान शंकर जी को अर्पित करने के लिए मैंने यहाँ पर एक माला लिया है। इसके बाद हमें लेना है शिव जी को चढ़ाए जाने वाले उनके प्रिय पुष्प। सबसे पहले होता है आंकड़ा। आंकड़ा दो कलर का होता है, एक सफ़ेद कलर के फूल का और एक बैंगनी कलर का। कहा जाता है आंकड़ा का पुष्प अर्पित करने से हमें हजारों गुना सोना दान करने का फल प्राप्त होता है। यहाँ पर आंकड़ा और आंकड़ा का फूल मैंने दोनों लिया है। साथ में बेलपत्र, कम से कम आप पांच बेलपत्र तो ज़रूर अर्पित करें। इसके बाद हमें लेना है समीपत्र और दुर्वा। यदि आपको बेलपत्र नहीं मिलता है तो आप शिव जी पर चढ़ी हुई बेलपत्र को उठाकर पुनः धोकर वापस से शिव जी को चढ़ा सकते हैं। ऋतु के अनुसार हमें ऋतु फल लेना है और साथ में एक जनेऊ और वस्त्र समर्पित करने के लिए थोड़ा सा कलावा लेना है। आप चाहे तो इस के जगह पर आप वस्त्र भी समर्पित कर सकते हैं। इसके बाद हमें अपनी पूजा थाली में रखना है दक्षिणा, क्योंकि इसके बिना हमारी पूजा अधूरी मानी जाती है। और भोग प्रसाद के रूप में आपको कुछ मीठा और साथ में शुद्ध जल पीने के लिए लेना है। इसके साथ ही हमें लेना होता है धतूरा, मदार तथा बेल का फल। यदि आपको ये सब सामग्री आसानी से मिल जाती है तो आप उन सबको भगवान शंकर की पूजा में ज़रूर शामिल करें। तो इस तरह से सावन सोमवार की पूजा थाली हमारी तैयार हो जाती है। आशा करती हूँ आपको मेरे द्वारा बताई गई सावन सोमवार की पूजा सामग्री की जानकारी अच्छे से प्राप्त हो गई होगी। तो मिलते हैं अगली वीडियो में, तब तक के लिए श्री शिवाय नमस्तुभ्यम, हर हर महादेव, जय भोलेनाथ।